Hello friends, welcome to VIEW ki Paathshala. आज हम करने जा रहे हैं electronic configuration of D block elements. अब ये स्पेसिफिकली आज हम D ब्लॉक की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें कुछ कुछ एक्सेप्शंस भी आती हैं जो कि हमारे नॉर्मल electronic configuration से डिफरेंट होते हैं। सो हम ये भी देखेंगे कि ये एक्सेप्शंस क्यों आती हैं और बाकी सारे के सारे D Block elements का क्या रीजन है, उनकी क्या electronic configuration होती है। और electronic configuration पे मैंने एक पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। Please go check out that video before we actually start with this one. So let's start with this video. So बच्चों, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Scandium, हमारा जो पहला D ब्लॉक का एलिमेंट है, which comes in three D as in fourth orbit में आता है। इसका अगर हम electronic configuration देखने से पहले हम देखते हैं इसका Atomic Number इज 21, और जितने भी एलिमेंट्स 21 के बाद आते हैं उनका हम कॉन्फ़िगरेशन इस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं कि आर्गन में हमने 18 लगा दिए because Scandium से, because Scandium से पहले की जो हमारी नोबल गैस है that is argon, argon जो है वो फिल हो गया। उसके बाद हमारे फिल होता है 4s और 4s में हमारा आ जाता है 2। तो बेसिकली हमने कितने इलेक्ट्रॉन्स यूज कर लिए, 18 और 2 20। एक इलेक्ट्रॉन बचा है। अब वो 4s के बाद Aufbau Principle से, अगर आपको Aufbau Principle नहीं पता तो मैंने उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। अब इसमें 4s के बाद ये जाएगा 3d में, तो 3d 1 हो जाएगा। और अगर आपको इसको ऑर्बिटल के फॉर्म में दिखाना है, हाँ, तो हम इसको इस तरह से दिखा सकते हैं, एक, that's it. सो ये आपका 4s हो गया, ये आपका 3d हो गया। This is how you write 3d की कॉन्फ़िगरेशन। अभी तो सिंपल है। अब आ जाते हैं Titanium पे। Titanium का Atomic Number इज 22। 22 का मतलब है अगेन सेम चीज करेंगे, आर्गन में हमने 18 इलेक्ट्रॉन्स रख दिए, आर्गन में 18 आने के बाद हम 4s में जाएंगे, 4s में 2 आ गए, तो 18 प्लस 2 20 हो गए, हमारे पास बचे हैं 2 इलेक्ट्रॉन्स। अब ये जो 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं अगेन Aufbau Principle के अकॉर्डिंग ये 3D में आ जाएंगे। तो 3D की कॉन्फ़िगरेशन पहले एक थी, अब यहां पे जाके ये 2 हो जाएगी। हम यहां पे 2 इलेक्ट्रॉन्स को इस तरह से शो कर सकते हैं। सिमिलरली हम अब Titanium के बाद Vanadium का करेंगे। Vanadium का Atomic Number इज 23। 23 लिखने के लिए अगेन सेम चीज, आर्गन हमारा 18 आ गया, 4s2, हमारे 20 इलेक्ट्रॉन्स यूज हो गए, 20 के बाद 3 बचे हैं तो वो 3d3 हो जाता है। और अगर हम इसको ऑर्बिटल के फॉर्म में लिखेंगे so this is are 3d3। अब आ जाते हैं Chromium पे। Chromium के बाद मैंने और अभी एलिमेंट्स नहीं लिखे हैं, उसका रीजन ये है कि Chromium की थोड़ी सी एक एक्सेप्शन होती है, और वो क्या है, क्या रीजन है उसकी एक्सेप्शन का, अभी देख लेते हैं। सो आर्गन 18 फोर एस टू, बीस इलेक्ट्रॉन्स हमने यूज कर लिए, बचे हैं चार। ये चार इलेक्ट्रॉन्स देखने के लिए Configuration हमें, अगर हम पैटर्न के हिसाब से चलेंगे तो ये दिखेगी, बट ये Configuration होती नहीं है। जो एक्चुअल Configuration है वो ये नहीं होती। अब हम इसकी एक्चुअल Configuration लिखेंगे इस तरह से, आर्गन 18, four S one, three D five. इसका मतलब हमने क्या देखा कि यहां से इस फोर एस से एक इलेक्ट्रॉन उठ करके इस थ्री डी में चला गया है। अब ऐसा हुआ क्यों? तो हम पहले इसका ऑर्बिटल बनाएंगे, फिर हम इसका ऑर्बिटल बनाते हैं। तो ये तो हुआ हमारा एक्चुअल पैटर्न के हिसाब से Configuration ऑर्बिटल की, कि फोर एस में हमने दो दिखा दिए और थ्री डी में हमने चार दिखा दिए, बट ये तो होता नहीं है। तो एक्चुअली रीजन ये है कि हमारा ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है उठ करके यहां चला जाता है इस ऑर्बिटल में, सो that अब इसकी जो Configuration होगी वो फोर एस में वन हो जाएगी एंड then three D में इसका पांच इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, एक दो तीन चार एंड पांच। ये पांच इलेक्ट्रॉन्स यहां पर क्यों आए, क्या रीजन था, अब देख लेते हैं। हमारे तीन तरह के orbitals होते हैं। One is called partially filled, the other is called half filled, and then we have fully filled orbitals. अब ये डिफरेंट तरह के orbitals होते हैं, ये तीन, इन तीनों में कैसे होता है partially filled, half filled and fully filled, वो देख लेते हैं। हम अभी डी के लिए देखेंगे, बट ये चीज वैलिड है किसी भी और ऑर्बिटल के लिए, पी के लिए भी है, एफ के लिए भी वैलिड है। अब डी का एक ऑर्बिटल बनाते हैं, एक दो तीन चार और पांच। अगर मैंने, हमने इसमें एक इलेक्ट्रॉन फिल किया है तो ना तो ये हाफ फिल हुआ ना ही ये फुल फिल हुआ, तो अभी ये पार्शियली फिल्ड है। अगेन दो इलेक्ट्रॉन्स आए तब भी पार्शियली फिल्ड, चार आए तब भी पार्शियली फिल्ड, पांच आए, चार आए तब भी पार्शियली फिल्ड, एंड then जब तक ये फिफ्थ वाला नहीं आएगा, जैसे ही फिफ्थ वाला आएगा ये Configuration जो है वो हमें हाफ फिल्ड वाले की मिल जाएगी, क्योंकि ये ऑर्बिटल अब चाहे किसी का भी डी हो, ये ऑर्बिटल अब जाकर के हाफ फिल हो गया है। यहां तक अभी हाफ फिल नहीं हुआ था, ये पार्शियली फिल्ड है। जब ये पांचवां इलेक्ट्रॉन आएगा डी में, अब उसके बाद सिक्स्थ आएगा, सिक्स्थ आने के लिए फिर से हमारी एक्चुअली Configuration हो जाएगी ये सिक्स्थ के लिए, फिर सेवेंथ आएगा, ये हो जाएगी एट्थ, नाइन्थ। अभी तक ये सारा पा-, फिर से पार्शियली फिल्ड ही चल रहा है, सिक्स के बाद सेवन एट नाइन, क्योंकि कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड बच रहे थे जिसमें पेयरिंग नहीं हुई थी। जिस भी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग ना हो वो हमारा पार्शियली फिल्ड रह जाता है। इसका तो साफ-साफ हमें दिख रहा है कि ये पार्शियली फिल्ड है।
Let's see fully filled क्या होते हैं। Fully filled orbitals जिनमें सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग हो जाती है वो हमारे fully filled orbitals बोले जाते हैं। अब हम ये क्यों देख रहे हैं? Chromium की वजह से। एंड एक और एलिमेंट आएगा Copper. Copper और Chromium की एक्सेप्शन जो चलती है वो रीजन होता है स्टेबिलिटी के ऊपर। हमारे फुल फिल्ड orbitals सबसे ज्यादा स्टेबल होते हैं, सबसे ज्यादा स्टेबल Fully filled orbitals हैं। उसके बाद उससे थोड़ा सा कम हमारे हाफ फिल्ड orbitals, और हाफ फिल्ड ऑर्बिटल के बाद सबसे कम स्टेबल होते हैं पार्शियली फिल्ड। तो बेसिकली हमने क्या देखना है कि फुल्ली फिल्ड सबसे ज्यादा स्टेबल है, फिर हाफ फिल्ड उससे कम थोड़ा सा स्टेबल है लेकिन स्टेबल है, पार्शियली फिल्ड इतने ज्यादा स्टेबल नहीं है। अब जब हम ये Configuration देखेंगे Chromium की, four S two three D four, four S हमने पहले भरा Aufbau Principle के अकॉर्डिंग इसकी एनर्जी कम थी, तो ये कम एनर्जी वाला तो फुल्ली फिल हो गया जो कि अभी स्टेबल हो चुका है। थ्री डी वाला अभी पार्शियली फिल्ड है, स्टेबल नहीं हुआ, ये ना ही फुल्ली फिल्ड है ना ही ये हाफ फिल्ड है, पार्शियली फिल्ड है, बहुत कम स्टेबल है। अब क्योंकि ये दोनों orbitals एक दूसरे के बाद आते हैं, इन दोनों की जो एनर्जी गैप है इस फोर एस में और इस थ्री डी में बहुत कम है। थोड़ा सा एनर्जी गैप होने की वजह से होता क्या है कि ये फोर एस वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये एक्साइट होकर के थ्री डी में चला जाता है। अब थ्री डी में जाने से हुआ क्या, देखिए फोर एस में एक इलेक्ट्रॉन बचा, एक इलेक्ट्रॉन अभी इसने एक इलेक्ट्रॉन की वजह से फोर एस को हाफ फिल कर दिया, ठीक है, फुल्ली फिल्ड से हाफ फिल हो गया, इसका मतलब थोड़ी सी एनर्जी इसकी कम हो गई, इस फोर एस की एनर्जी थोड़ी सी कम हो गई। Okay, now three D, three D पहले तो पार्शियली फिल्ड था और ये एनर्जी इस, ये बाद में भर रहा है, इसके लिए इसकी एनर्जी ज्यादा है। बट यहां पर थ्री डी में जब हमने एक इलेक्ट्रॉन फोर एस से यहां पर हम लेकर आ गए हैं तो थ्री डी हो गया है हमारा half filled orbital. Half filled है प्लस ये ज्यादा एनर्जी का है, एक तरह से हमने ज्यादा एनर्जी वाले ऑर्बिटल को स्टेबल कर दिया है, सो ओवरऑल स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसमें हम लिख देंगे कि ओवरऑल स्टेबिलिटी बढ़ गई, is greater, overall stability is more. ये ज्यादा स्टेबिलिटी की वजह से Chromium की Configuration four S two three D four नहीं होती, Chromium की जो Configuration होती है वो four S one three D five होती है, only because of the reason कि इसमें ये दोनों ही orbitals हाफ फिल हो जाते हैं, वेयर एज इसमें नहीं हो पाते। सो, अब हम देख लेते हैं हमारे बाकी के जो D ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं उसकी Configuration. सो, सबसे पहले अब हमारा Chromium के बाद आता है Manganese. Manganese का हमारा Atomic Number is 25। सो यहाँ पे अगेन हम आर्गन 18 यूज करेंगे।
आर्गन 18 के बाद 4s2 आएगा, क्योंकि ये तो जनरल रूल था। इसके बाद हमारा 3d में 5 आ जाएगा, क्योंकि यहाँ तक हमने 20 इलेक्ट्रॉन्स यूज कर लिए थे, 25 इसका Atomic Number था, तो 5 इलेक्ट्रॉन्स जो आएंगे वो डी में आ जाएंगे, और इसका हमारा 4s2 इस तरह से आ जाएगा। एंड 3d5 अगर हम देखें तो 1 2 3 4 5 ये आ गया हमारा, एंड ये अपना फुल्ली फिल हो गया, ये अपना हाफ फिल है, ये स्टेबल है। अब नेक्स्ट का देखते हैं। नेक्स्ट हमारा Iron है, Iron का Atomic Number इज 26, तो हमने आर्गन 18 4s2 कर दिया। आर्गन 18 4s2 में 20 इलेक्ट्रॉन्स यूज हो गए, हमारे पास हैं 6 इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं, वो हम 3d6 में डाल देंगे। 3d6 में अगेन अब इसको देख लेते हैं, ये इस तरह से 2 इलेक्ट्रॉन्स आ गए एंड then हमारे डी में 6 इलेक्ट्रॉन्स आ गए, तो 6 इलेक्ट्रॉन में से 5 इलेक्ट्रॉन्स एंड देन एक की पेयरिंग कर दी। This is based on Hunds rule for maximum multiplicity. अगर आपको नहीं पता तो उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, बहुत ईजी है, आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। अच्छा, तो हमने Iron का भी कर लिया, अब हम Cobalt का कर लेते हैं जिसका Atomic Number इज 27। सेम चीज करेंगे, आर्गन 18 4s2 3d6 के बाद आ जाएगा ये 3d7, और इसका भी हम इसी तरह से बना लेंगे पूरा का पूरा Electronic Configuration ये। तो यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग हो गई। अगेन हमारा ये, ये भी पार्शियली फिल्ड था, ये भी पार्शियली फिल्ड है, अभी फुल्ली फिल्ड का कोई मतलब नहीं है। अब हम Nickel देख लेते हैं। Nickel का 28 है, 28 का मतलब 4s2 यहां तक हमने भर दिया, 4s2 के बाद 3d8 आ जाएगा, और सिर्फ 4s में हमारा बेसिकली 2 इलेक्ट्रॉन्स यहां आ जाएंगे और 3d में 1 2 3 4 5 6 7 8 इस तरह से आ गए। अब जो आती है नेक्स्ट हमारा Copper की एक एक्सेप्शन आएगी जिसका क्या Atomic Number इज 29। देखिए आर्गन 18 4s2 3d9 होना चाहिए था अकॉर्डिंग टू पैटर्न, बट अब ये पैटर्न पे बेस नहीं है, जस्ट लाइक Chromium. होगा क्या, इसके बजाय Configuration जो है इसकी क्या हो जाती है, so this is 4s1 3d10। So 3d10 में बेसिकली हमारे यहाँ पे चा-, 10 के 10 इलेक्ट्रॉन्स भर जाएंगे। अगर ये 10 के 10 इलेक्ट्रॉन्स भर गए, ये फुल्ली फिल्ड हो गया। 3D में जब 10 इलेक्ट्रॉन्स आ गए, वो पूरा का पूरा फिल हो चुका है, इसका मतलब बहुत ज्यादा स्टेबल हो गया है वो। ये क्योंकि ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी हमने लिखा हुआ है, फुल्ली फिल्ड सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, और 4s जो कि पहले फुल्ली फिल्ड था अब वो हाफ फिल हो चुका है, वो अभी भी स्टेबल है, लेकिन अपनी स्टेबिलिटी 4s ने थोड़ी सी कम कर दी और अपने से ज्यादा एनर्जी वाले ऑर्बिटल को पूरा का पूरा सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर दी। तो एटम की अगर हम देखें तो ओवरऑल एटम की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। सो दिस इज 4s1 3d10। बाद में Zinc आता है, Zinc तो इजी है, हम आर्गन 18 लिखेंगे, 4s2 सीधा 3d10 डाल देंगे, ये हमारा इसी तरह से चलता है।
तो ये हुई बच्चों configuration of D block elements. D block में हमने देखा कि Chromium की एक्सेप्शन थी, क्यों थी? Based on stability of orbitals, कि कितने किस हिसाब से फिल होते हैं। सेम इसी रीजन से हमारी Copper की भी एक्सेप्शन आई। Copper की एक्सेप्शन में क्या हुआ कि ये Fully Filled हो गया, तो अगेन स्टेबिलिटी बढ़ गई। ये जो है जनरल ट्रेंड से थोड़ा सा अलग है एंड इसीलिए हम स्पेशली पढ़ते हैं D Block elements की electronic configuration. सो बच्चों ध्यान रखना, कभी भी अगर आपसे Chromium की electronic configuration पूछी जाएगी तो वो four S one three D five हो जाएगी। ये तो चलो अभी हमने Manganese की लिखी है, लेकिन इससे पहले अभी हमने कर लिया है four S one three D five. उसके बाद अगर आपसे Copper की पूछी जाएगी तो four S two three D nine मत लिखिएगा, आप four S one three D ten ही होती है based on stability. I hope आज का ये टॉपिक सबको क्लियर होगा, सबको समझ आया होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो please like, comment, share and subscribe to our channel, and please don't forget to press the bell icon so that आपको नए वीडियोस का नोटिफिकेशन जल्दी से मिलता रहे। Thank you very much.